मुगल बाद्शा की मौत का वो आखरी दिन जिसे लोग आज भी याद करते हैं 369 उर्स बाद्शा शहाजां का हजारों लोगों ने ताज का दीदार कर याद किया कहते हैं इतिहास को याद करने के लिए इतिहास को समझना उस लमहे को समझना बेहत जरूरी है मुगल बादशा शहाजा की मौत को 369 साल गुजर चुके हैं लेकिन दुनिया के सबसे खूपसूरत इमारत बनाने वाले बादशा सहाजा को लोग ताज महल और उसके इश्च के लिए याद करते हैं बादशा का उर्स को ताज महल में हजारों की संख्या में लोग शरीक हुए और हर साल उर्स पर हिंदू और मुसल्मान एक साथ मिलकर बादशा को याद करके उनकी कब्र पर चादा चड़ाते हैं कहते हैं इस चादर को बनवाने का हर साल नए तरीके का इस्तिमाल और होता है इसमें दौनों धर्मों के लोग अपनी कला को प्रदर्शित करते हैं गुरुवार को उर्ज के आखरी दिन कुल की रस्व अदा की गई उसके बाद मुख्य मकबरे में सलाव सलाम पड़ा गया जिसके बाद चादर पोसी का सिलसिला शुरू हो गया और पूरे दिन स्रद्धालूं दौरा मुख्य मकबरे पर चादर ने चड़ाई गई सबसे खास बात ये है कि उर्ज कमेटी की ओर से 1560 मीटर लंबी हिंदुस्तानी सतरंगी चादर लेकर कमेटी के अद्यक्ष ताहर उद्धीन ताहिस रधालूं का हजूम लेकर ताज महल इस्तित शहाजा के मुख्य मकबरे पर पहुँच गए जहां सभी ने चादर पोसी की और अमन चैन की दूआ मागी असल में ताज महल में उर्स में चड़ाई जाने वाली चादर को हर साल बढ़ा किया जाता है यानि पिछले साल जो चादर थी उससे वो बड़ी ही होगी और सभी धर्मों के लोग मिलकर इस चादर को तयार करते हैं इसलिए इस चादर का नाम हिंदुस्तानी सतरंगी चादर रखा गया है जिसमें सभी समाज के लोग हिस्सा लेते हैं जादर का प्यार इसकंद देते हैं और यह चादर शाजा बास्या जाए यह मनतों कि चादर है यह आस्ता की चादर है इस पर लोग मनत मानते जिनकी मनत पूरी होती है वो लोग कपड़ देते हैं अब के 1600 मीटर कपड़ आया था लेकि पंदासु साथ किलमीटर लगा गया चालीस किलमीटर कराब हो गया लेह यह सब शाजा बास्या की मेर एजमेर बाले खौजा की मेर यह सब बले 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 बलीयों की खेर है उनकी दुआओं से यह सब शाह जहा बादशा उनका नाम पूरा शेहन शाह शाह जहा शहा बुद्दिन बादशा उनकी मजार पर यह सब पेश की जाती है शूफी साभे और भी साभे सादू, सन, सूफी सब मिल के चड़ा की है